इस तरह की frocks ना हमेशा ट्रेंड में रहती हैं और बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लगती हैं। Hello everyone, welcome back to my channel. तो चलिए आज इस वीडियो में हम सीखते हैं कि इस तरह की ब्यूटीफुल सी फ्रॉक की cutting और stitching कैसे की जाती है। तो यहाँ पे मैंने इसी वीडियो में आपको cutting भी और stitching भी दोनों चीज़ें बताने वाली हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका जो घेरा है काफ़ी बड़ा है और front side, back side V shape है गले की और दो पूरा इसमें फ्रिल लगाया गया है। तो इस तरह से ही हम बिल्कुल एकदम परफेक्ट फिटिंग में फ्रॉक की cutting और stitching कैसे करते हैं वही आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए अभी स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो यहाँ पे मैंने ये ढाई मीटर के करीब जो है ये कपड़ा ले लिया है। तो अभी इसकी हम cutting स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ सबसे पहले इस कपड़े को हम ओपन कर लेंगे और इसको हम ना बिल्कुल सीधे में ओपन करेंगे, जैसा ये फोल्ड किया जाता है पूरे को ओपन कर लेंगे पहले। तो इसको हम बिल्कुल सिंगल कर देंगे। सिंगल करने के बाद लंबी साइड में इसको हम ओपन करेंगे और जो हमारी चौड़ी साइड है ना उस साइड से हम इसको फोल्ड करके पहले चोली की cutting करेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने इस कपड़े को पूरा लंबे में ओपन किया है। देन एक कोना पकड़ के इसको मैं फोर लेयर में कर रही हूँ चोली cutting करने के लिए। तो इसको हम पहले फोर लेयर में पूरा इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। इस तरह से फोल्ड करने के बाद हम इसका मेजरमेंट लेंगे, लेकिन उससे पहले हमें कपड़े को बिल्कुल सही तरीके से रखना है। तो यहाँ पे देखिए ये फोर लेयर में कपड़ा आ गया है और अब साइडें जो एक्स्ट्रा कपड़ा होगा साइड्स पे उसको कट करके पहले निकाल देंगे। अब उसके बाद हम यहाँ पे मेजरमेंट लेंगे तो चौदह इंच जो है मैं चोली की लंबाई रख रही हूँ। तो चौदह इंच पे सबसे पहले हम यहाँ मार्क कर लेंगे और चौदह इंच पे इस कपड़े को हम कट कर लेंगे। तो लंबी साइड बाकी की जो दूसरी साइड पे चली जाएगी। अब ये चौदह इंच पे मैंने इसको कट कर लिया है। अब इसके हम बाकी की मार्किंग स्टार्ट करते हैं। तो ये जो नीचे का देख रहे हैं आप, ये लंबा कपड़ा है बिल्कुल, इसको अब हम डबल करेंगे जो हमारी फ्रिल लाइन जो नीचे हमने चूनर डालनी है उसके लिए। ये देखिए इस तरह से इसको डबल करेंगे हम तो ये आगे और पीछे दोनों साइडों का हमारा पोर्शन बन जाएगा घेरे का जो नीचे हमने फ्रॉक बनानी है। तो अभी हम चोली की cutting करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे ऊपर शोल्डर की cutting करेंगे। तो यहाँ पे शोल्डर की cutting आपने किस तरह से करनी है वो मैं आपको पहले बता देती हूँ। जैसे हमारा शोल्डर चौदह इंच है तो उसको हम हाफ करेंगे तो सात इंच आ जाएगा। तो शोल्डर हमारा कितना आ जाएगा, सात इंच। हमको शोल्डर सात इंच पे मार्क करना है। तो इस कपड़े की लेंथ मैंने आपको बता दिया है, चौदह इंच मैंने रखी है। अब चलिए शोल्डर को मार्क करेंगे। यहाँ पे देखिए सात इंच पे मैं सबसे पहले मार्क कर लूंगी। तो सात इंच पे यहाँ निशान लगा देते हैं। देन उसके बाद हम यहाँ पे आर्म होल की cutting करेंगे, सॉरी मार्किंग करेंगे। तो उसके लिए हमने यहाँ पे साढ़े छः इंच पे मार्क करना है आर्म होल, क्योंकि मैं विदाउट स्लीव्स ये बना रही हूँ तो साढ़े छः इंच में इसमें इसको मार्क करूंगी। अब इसको हम ऊपर से लेके नीचे की ओर सीधा मिला देते हैं और इस चीज़ का ध्यान रखना है कि ऊपर और नीचे दोनों साइडों पे जो है डिस्टेंस बराबर होना चाहिए। जैसे ऊपर सात इंच है वैसे ही नीचे भी सात इंच होना चाहिए। अब यहाँ पे इसको हमने आगे की ओर जो फिटिंग है उस पर निशान लगाना है। फिटिंग दस इंच आ रही है तो दो इंच हम उसमें ऐड कर देंगे एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए। तो आपकी जितनी भी फिटिंग आती है उसमें आप डेढ़ से लेकर दो इंच तक एक्स्ट्रा मार्जिन लगा के यहाँ मार्क कर लीजिए आगे।
तो अपनी आपकी जितनी भी फिटिंग है, उसको आपने डिवाइड कर लेना है फोर से, जितना भी आएगा plus two inch extra margin, यहाँ पे आपने इस तरह से मार्क कर लेना है। अब हम इसको गोलाई की शेप देंगे तो ध्यान रखना है, दोनों ये जो लाइन से इसके सेंटर पोर्शन को हमने मार्क कर लेना और वहाँ से गोलाई स्टार्ट करनी है। ये देखिए जो लाइन ऊपर से नीचे की ओर आई और जो फिटिंग की आगे की ओर गई, इन दोनों का सेंटर पॉइंट निकाल के इनको हमने इस तरह से गोलाई शेप देनी है। अब हम आ जाएँगे यहाँ पे कमर वाली साइड पे तो इधर हमारा आ रहा है नौ इंच जो फिटिंग है तो दो इंच एक्स्ट्रा हम ग्यारह इंच पे यहाँ मार्क कर देंगे एक्स्ट्रा मार्जिन लेके। अब ये जो फिटिंग वाले निशान है, पहले इनको हम आपस में मिला देंगे। ऊपर से दस इंच है, नीचे से नौ इंच, इनको हम आपस में मिला देंगे पहले, और फिर उसके बाद जो एक्स्ट्रा मार्जिन वाली हमारे पॉइंट्स हैं, उनको आपस में मिला देंगे। तो ये हमारी आ गई फिटिंग की दोनों सिलाइयाँ। अब उसके बाद यहाँ देखिए, ये नीचे की ओर से हमको आधा आधा इंच जो है, इसको ऊपर की ओर कट करना है। देखिए यहाँ पे ये आपका साइड का पोर्शन है और आगे की ओर अंदर अंदर का पोर्शन आ जाएगा। ये देखिए इस तरह से हमें इसको आधा इंच ऊपर की ओर कट करना है। अब आ जाएँगे नेक की तरफ़ तो नेक हम यहाँ पे जो cutting कर रहे हैं, इसकी ब्रॉडनेस हम तीन इंच रख रहे हैं। ब्रॉडनेस तीन इंच है तो वी शेप में गला कट कर रही हूँ मैं। फ्रंट नेक जो मैं रख रही हूँ, वो साढ़े पाँच इंच के करीब रख रही हूँ। ज़्यादा डीप नहीं करूँगी, क्योंकि ये जब ब्रॉड हो जाएगा तो फिर ज़्यादा डीप होगा तो वो अच्छा नहीं लगेगा, इसलिए साढ़े पाँच इंच में यहाँ पर रखने वाली हूँ। अब इसको सीधा स्ट्रेट हम वी नहीं बनाएँगे, थोड़ा सा बाहर बाहर से लेकर आएँगे, इस तरह से इसको वी बनाएँगे। बिल्कुल स्ट्रेट सीधी लाइन नहीं लगानी है, थोड़ी गोलाई गोलाई में शेप में लेके जानी है नीचे की ओर। तो ये हमारा वी शेप आ गया। अब हम इसको कट कर लेंगे पहले, देन उसके बाद हम नेक की cutting बाद में करेंगे दोनों आगे और पीछे के पीस को अलग करके। अब ये नीचे का जो हमने आधा इंच ऊपर मार्क किया था इसको भी कट कर लेते हैं। इससे जो है ना साइड्स जो है फ्रॉक की लटकती नहीं है, इसलिए हमें ये आधा इंच ऊपर करना पड़ता है। अब शोल्डर की तरफ़ से भी हम आधा आधा इंच एक्स्ट्रा कट कर लेंगे। अब चलते हैं जी फ्रंट और बैक नेक को हम अलग कर देंगे मतलब, और फ्रंट नेक जो है अभी हम कट कर लेते हैं। तो ये हमने फ्रंट नेक कट कर ली। अभी इसको साइड पे रखेंगे और बैक नेक की मार्किंग करेंगे। हम फ्रंट और बैक दोनों वी शेप में बना रहे हैं। तो यहाँ वी शेप में हम जो बैक नेक रखेंगे वो आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग रख सकते हो। मैं यहाँ पे थोड़ा सा डीप रखूँगी, बट यहाँ पे आप छः, सिक्स, सेवन, छः, सात, आठ जितना भी आप चाहो उतना रख सकते हो। तो मैंने यहाँ पे सेवन इंच के करीब पे जो बैक नेक रखी है। तो इस तरह से यहाँ मैंने इसको कट कर लिया है। आप यहाँ पे छः इंच, पाँच इंच भी रख सकते हैं। बैक नेक अगर आपको कम रखना है तो पाँच इंच तक आप रख सकते हैं। तो बस ये हमारी जो अब फ्रंट जो हमारा पल्ला है उसकी हम थोड़ी सी आर्म होल वाली साइड पे आधा आधा इंच डीपनेस दे देंगे। इससे जो है आर्म होल की फिटिंग बहुत अच्छी आती है। अब ये दोनों हमारी चोली की cutting फिनिश हो चुकी है। इसमें जो जो पॉइंट्स हैं वो सब मैंने आपको बता दिए हैं। चलिए अब चलते हैं नीचे के घेरे के कपड़े की तरफ़। तो यहाँ पे देखिए ये फोर लेयर में कपड़ा है, मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि ये दो पार्ट में कट होगा, फ्रंट और बैक। तो अब हम इसकी लेंथ देख लेते हैं। तो 30 इंच मेरी यहाँ पे लेंथ आ रही है पूरी नीचे की, और उसके साथ हम दो इंच एक्स्ट्रा रखेंगे फोल्ड करने के लिए। कुछ ऊपर से फोल्ड हो जाएगा, सिलाई में चला जाएगा, और कुछ नीचे से फोल्ड होगा। तो यहाँ पे हम बत्तीस इंच पे जो मार्क करेंगे, बत्तीस इंच पे मार्क करने के बाद हम उसको कट कर लेंगे।
तो हमने दो इंच एक्स्ट्रा रखना है आधा आधा इंच जो है वो ऊपर से सिलाई की तरफ़ चला जाएगा और नीचे से जो हम फोल्ड करेंगे वो डेढ़ डेढ़ इंच फोल्ड हो जाएगा। तो ये बत्तीस इंच मैंने यहाँ पे इसको कट कर लिया है। तो ये ढाई इंच के करीब मेरा पूरा कपड़ा था। अभी ये फ्रंट और बैक साइड दोनों हो गई। तो इसको हमने किस तरह से रखना है, यहाँ पूरे हमने इस तरह से चूनट बनाने हैं और इसको हम देखिए ओपन करें, देखिए कितना चौड़ा है ये। तो चौड़ाई आपके कपड़े पे डिपेंड करती है, आपका जितना कपड़ा चौड़ा होगा उसी के अकॉर्डिंग आप रख सकते हो। तो यहाँ पे ये मेरा चौड़ाई जो है कम से कम तेरह इंच मतलब फोल्ड करके तेरह इंच है और छब्बीस इंच है ओपन करके। अब ये एक छोटा सा पीस हमारा जो बच गया है नीचे से, इस पीस के हम फ्रिल बनाएँगे। अब इसका फ्रिल हमको कितना बनाना है, बस इसको हमें बीच से कट कर लेना है कपड़े को, देन उसके बाद इसको सिलाई कर देना है और जितना भी लंबा जो आएगा उसमें से हमको इसको फ्रिल बनाना है, नेक पे जो हम फ्रिल बनाने वाले हैं। और थोड़ा सा कपड़ा हमें साइड से कट करके निकाल देना है ताकि हम आर्म होल पे वो कपड़ा अटैच कर सकें। अब इसकी हमने फिनिशिंग कर लेनी है, नीचे की ओर से इसको पूरा सिलाई कर देना है इस कपड़े को। तो यहाँ पे देखिए ये फ्रंट जो पल्ला है और बैक पल्ला है जो चोली का, इन दोनों का हमको शोल्डर अटैच करना है। दोनों के शोल्डर अटैच कर लेंगे। और ये देखिए ये जो फ्रिल वाला कपड़ा है इसको मैंने एक साइड से नीचे की ओर से फोल्ड कर दिया है। अभी ये साइड्स जो है इनको भी फोल्ड कर देना है क्योंकि फ्रंट साइड से ये ओपन रहेगा। यहाँ देखिए ये जो फ्रंट साइड है ये ओपन रहेगी इसकी, और इस तरह से हमको इसको फ्रिल डालते जाना है और फ्रिल उल्टी साइड पे डालना है। बाद में जब हम फिनिशिंग की सिलाई करेंगे उसको हम सीधी साइड पे फोल्ड करके फिर फिनिशिंग की सिलाई देंगे। तो ये उल्टी साइड पे पहले हमको फ्रिल डालना है, इस चीज का ध्यान रखना, फ्रिल जो है हमको उल्टे साइड पे डालना है, कपड़े के उल्टे साइड पे। अब ये देखिए यहाँ वी शेप इस तरह से ये कपड़ा अटैच होगा, वी शेप तो नहीं आएगी, बाद में ये इकट्ठा हो जाता है, लेकिन ये हम फ्रंट जो है ओपन रखेंगे इस फ्रिल का, इसको हम अटैच नहीं करेंगे, उससे फिनिशिंग बहुत ज़्यादा अच्छी आती है। तो यहाँ देखिए ये फ्रंट इसका ओपन है और ये मैंने पूरा ये देखिए फ्रिल इसका अटैच कर दिया है। अभी ये आपको ऐसे ही लग रहा है, जब इसकी फिनिशिंग होगी तो ये बहुत ज़्यादा सुंदर लगता है। तो इसको अब हम सीधी साइड पे फोल्ड कर देंगे क्योंकि उल्टी साइड पे हमने ये फ्रिल अटैच किया है। सीधे साइड पे फोल्ड करने के बाद इसकी हम फिनिशिंग की सिलाई देंगे। तो यहाँ देखिए ये एक दूसरे के ऊपर रख के मैंने इसको सिलाई करी है ताकि कपड़ा जो है वो निकल ना सके। तो फ्रंट साइड से हमने इसको ओपन रखा है, लेकिन जो हमने फ्रिल अटैच किया वो एक दूसरे के ऊपर रख दिया है फ्रंट साइड से। तो अभी ये देखिए इस तरह से हमने अब ये फ्रिल अटैच कर दिया है, फिनिशिंग की सिलाई कर दी है। अब देखिए यहाँ पे हमें ये जो नीचे घेरे का कपड़ा है इसको अटैच करना है। तो यहाँ पूरे में हमें चूनट डाल देनी है। तो जितना भी आपका ज़्यादा घेरे वाला होगा उतना ज़्यादा घेरा बनेगा और जितना अगर कम कपड़ा होगा तो कम घेरा बनेगा, उसी हिसाब से आपका ये बनेगा। अब यहाँ पे देखिए ये हमने जो चूनट डाल दी है। अब जो आर्म होल है उसके ऊपर हमें कपड़ा अटैच करना है और अंदर की ओर फोल्ड करके फिनिशिंग की सिलाई दे देनी है। तो यहाँ देखिए इस तरह के ये कपड़े हैं मेरे पास जो बचे हुए, बस इन्हीं को मैं अटैच करने वाली हूँ और मेरा जितना कपड़ा है पूरा इस फ्रॉक में लग गया है। तो ये देखिए मैंने फिनिशिंग की सिलाई भी कर दी है अंदर की ओर फोल्ड करके। अब हम फिटिंग की सिलाई दे देंगे पूरी नीचे तक और नीचे से इसको फोल्ड कर देंगे। जो डेढ़ डेढ़ इंच हमने एक्स्ट्रा लिया था उसको हम यहाँ से फोल्ड कर देंगे।
इस तरह से। और देखिए फाइनल लुक मेरे फ्रॉक की। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना।